नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हिंदी पौरानिक कताएं पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले जै श्री गनेशाय नमा दोस्तों बुधवार की रात चुपक से किसी को बिना बताएं रख देना यहाँ पर एक लौंग जीवन की हर कश्टों से मिल जाएगी आपको तुरंत मुक्ती और भगवान गनेश जी के आशिरवाद से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा और बन जाओगे आप धनवान दोस्तों हमारे हिंदू रीती रिव पूजा पाठ में धार्मिक कार्यक्रमों में लौंग का बहुत ही खास और खास महत्व होता है जोतिश शास्त्र में लौंग के ऐसे उपाय जिनको यदि आप किसी भी बुधवार के दिन कर लें तो न केवल आपकी आपका साथ देना शुरू कर देती है बलकि आपका कोई भी सपना हो वो ज़रूर ही पूरा होता है आज की इस वीडियो में हम आपको लौंग के उन उपायों के बारे में बताने जा रही हैं जिन उपायों को यदि आप सही मुहूर्थ पर सही क्रिया अनुसार कर लेते हैं तो मान के चलिए आपका भाग्या आपका इस तरह से जीवन में आपको एक चमतकारी और पॉजिटिव बदलाव देखने को मिलेगा दोस्तों यदि आप किसी जोतिशी के पास पंडित के पास एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं और अपनी परेशानी उनको बताते हैं तो वह जो भी आपको उपाय बताएंगे तरीका बताएं स्किप किये देख लेते हैं और लॉन के उन उपायों को तरीके से समझ कर कर लेते हैं जो केवल आपको बुधवार के दिन दो चार मिनट निकाल के करना है तो मान के चलिए दोस्तों जीवन की सभी समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ती मिल जाएगी शायद यह बात आपको न पता हो दोस्तों मा लक्ष्मी जी भगवान विश्नु जी और बली जी की पूजा पाठ में यदी का प्रयोग न किया जाए इनकी पूजा समपन्न मानी जाती है दूसरी और यदी कोई व्यक्ती यह चाहता है उसकी पूजा हनुमान जी महाराज के सामने सिद्ध ہو वह जो भी उपाय हनुमान जी के सामने करें कुछ उपाय का उसको तुरंट फायदा मिल जाए तो उसको हनुमान जी के सामने लौन के उपाय जरूर ही करना चाहिए उसको अपनी पूजा में हनुमान जी के सामने लौंग का प्रयोग करना ही चाहिए लौंग हनुमान जी को बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है अब आप लोग यह बात जरूर सोचेंगे कि आखिर लौंग हनुमान जी महाराज को इतनी प्रिय क्यों है आपकी जानकारी के लिए दोस्तों बता दे लौंग का जो आकार होता है वह जी की गदा की तरह होता है इसलिए हनुमान जी महाराज को लोग बहुत ही ज्यादा प्रिय है जोतिश शास्त्र में तंत्र शास्त्र में लौन के उपाय को सबसे अववल उपाय बताया गया है कहा जाता है कि लौन का उपाय यदि बुध्वार के दिन मार्ग पर सही किया अनुसार किया जाए तो यह उपाय खाली जाही नहीं, शायद यह बात आप लोगों को पता ना हो तो जितने भी तांत्रिक होते हैं, वह जो भी टोना टोटका करते हैं। लॉंग का प्रयोग भी करते हैं, जैसे हम आपके वीडियो की में ही बता चुके हैं। लॉंग का प्रयोग यदी किसी पूजा में किया जाएं तो वह पूजा सिध्ध हो जाती है और दोस्तों यदी आज के इस छोटे से विडियो को अब देखते हैं और समझ के कि उन उपायों को कर लेते हैं जिसके बारे में हमारे वेद पुरान में लिखा हुआ है जो प्राचीन काल के समय के महान उपाय है सच मानी है जीवन की समस्त तरह के दो हक समस्याएं दिक्कत तो आपको हाथों हाथ मुक्ती मिल जाएगी हनुमान जी वो आशिरवाद और वर्दान आपको मिलेगा जिसके आपकी मान लीजिए जौब नहीं लग रही थी आपकी जौब लग जाएगी आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा इस बीमारी ने आपको बहुत ज्यादा परिशान कर दिया बीमारी से आपको मुक्ती मिल जाएगी आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते खुल जाएगे आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुकेगा भी टिकेगा भी उसमें वृद्धी भी होगी आपका मंगल है आपका इतना साथ देगा कि जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में सफल होंगे इसलिए दोस्तों यदि आप भी चाहते कि हनुमान जी की क्रिपा और आशिर्वाद आपके और आपके परिवार पर सदय बना रहे हैं हनुमान जी महाराज के आशिर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करें बहुत ही आगे जाएं हनुमान जी महाराज का आशिरवाद आपको मिलेगा आपके जीवन में फिर आपको कभी भी दुख गर्थ तकलीफों का सामना न करना पड़े तो सच्छी श्रधा और पूरे विश्वास के साथ पहले तो आप इस वीडियो को कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत का तुरंत लिख लीजिए महाराज की जय दोस्तों लॉंग का उपाय यदी सही महूर्थ पर हमला करते हैं तो जरूर ही इसका फायदा मिलता है किन्तु उपाय करने से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा लॉंग के उपाय का फायदा आपको तभी मिलेगा जब आप इस उपाय को सही महूर्थ पर करेंगे इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों जितनी भी हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं उपायों को करने की एक विधी है और है इस हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए इसको किस पर करना है इस खास करके ध्यान रखिएगा और अभी तक आपने वीडियो लाइव नहीं किया वीडियो को लाइक कर दीजिए सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताना रहे वह धन प्राप्ती का उपाय यह उपाय आपको पांच को द्वार करना है पास बुधवार का मतलब पांच सप्ताह आपका मासिक भोजन नहीं कर सकते हैं तामसिक का मतलब होता है शराब, मदिरा, गुठखा, पान, मसाला, मचली, अंडा यह सब आपको छोड़ना पड़ेगा मान आपके जीवन में धन आना हो गया हो धन आने के सारे रास्ते बंध हो गए जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ गई है और यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन के समस्थ तरह के आर्थिक कष्टों से आपको मुक्ती मिल जाए और आपके जीवन में हनुमान जी के आशिरवाद से धन की वर्शा हो तो बस यह उपाय पाँच बुधवार कर लीजिए पाँच बुधवार का मतलब यह है दोस्तों की आपको ये पाँच बुधवार क्रिया अनुसार उपाय करना होगा सबसे पहले बुधवार को सूर्यास्त के बाद आपको नहाना धोना है कपड़े पहनने है क्योंकि हनुमान जी महाराज को लाल बहुत ही प्रिय होता है अब आपको कुछ चीजें चाहिए होगी जैसे आपको चमेली के तेल का दीपक चाहिए आपको एक शीशी चाहिए चाहे प्लास्टिक की शीशी ले लीजिए चाहे काँच की शीशी ले लीजिए एक लाल कपड़ा लेना है आपको आधा भरना होगा नमक अब आपको हनुमान जी की प्रतिमा के सामने सूर्यास्त के बाद अपने घर पर बैठना है सबसे पहले चमेली के तेल का दीपक जलाए लाल कपड़ा भी चाहिए कपड़े पर आपने जोली जिसमें आधा नमक भरा है उसको अपने हाथ में दो लॉंड लीजिये हनुमान जी का भी इस मंतर बोले 20 मंतर इस तरह से ओम हनुमते नम हम फिर से रिपीट कर रही है दोस्तों ओम हनुमते नम हम इस मंतर का जाप कम से कम 1008 बार करना है क्योंकि भगवान शिव जी हो गए भगवान हनुमान जी महाराज इनकी पूजा में जब भी 1008-1108-1108 इस तरीके के अंक का प्रयोग किया जाए तो फाइदा आपको तुरंत का तुरंत मिल जाता है मंतर का जाप कर लिया इस दो लॉंग को इस शीशी में रख दीजिए अब आपको इस लाल कपडे से शीशे को रख करके पोटली बनानी है पोटली बनाते वक्त धागे का प्रयोग किया जाएगा इसी पोटली को तिजोरी में अलमारी में जहां भी आप पैसों का लेंदेन करते हैं पैसा सोना जेवरात रखते हैं वहाँ पर रख दीजिए एक बुधवार को अपने यह उपाय कर लिया दूसरे बुधवार को इसको निकालिए शिक्षकों को लिए लॉंग हाथ में रखिए हनुमान जी का बीज मंत्र और दो लॉंग रख दीजिए पांच बुधवार यह उपाय कर लीजिए इतना उपाय यदि आपने कर लिया तो लॉंग आपके जीवन के समस्त तरह के आर्थिक कश्टों को तंगी को समाप्त कर देगी और आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा धन पाने के सारे रास्ते खुल जाएंगे साक्षात आपको है हनुमान जी महाराज का आशिरवात मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन में आपको धन संबंधित परेशानी हो ही नहीं सकती है तो दोस्तों इस बात पर सेक्षन में तुरंत दीजिये बजरंगबली की जाए दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रही है दोस्तों वो है घर की बरकत का माहौल उपाय दोस्तों शायद बात आपको न पता हो आज का समाज एक ऐसा समाज है जो आपको कभी भी हनस्ता खेलता कूदता नहीं देख सकता है यदि अब घर की बरकत होती है उन्नती होती है तो लोग नजर लगा देते हैं और जोतिश शास्त्र में एक शब्द लिखा हुआ है कि नजर तो इतनी खतरनाक होती है कि वह हरे पेड को भी देती है और यदि आपके घर की बरकत हो रही थी उन्नती हो रही थी घर की बरकत रुप गई है उन्नत रुप गई है कि घर पर रोज लड़ाई जगडा ग्रिहकलेश हो रहा है तीन बुधवार आपको यह उपाय करना होगा जो आपको हम बताएं और ये उपाय करने के बाद आपके घर की बरकत भी होगी उन्नती होगी और हनुमान जी का आशिरवाद आपके घर क को मिल जाएगा कि आपको तीन बुधवार मतलब सूर्यास्त के बाद आना है धोना नहाने धोने के बाद लाल पहन लीजिएगा आप घर के मुख्य दरवाजे से लेकर के घर के हर कोने में एक सरसों के तेल का जलाना है और एक एक लॉम डालना एक लॉम डालने से पहले जर पर पॉजिटिव उर्जा का वास हो जाएगा तीसरा उपाय बताने से पहले आप से निवेदन था कि वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा तीसरा उपाय है दोस्तों में बंद पड़े व्यापार को चलाने यदि आपका व्यापार पहले चल रहा था अब आपका व्यापा पढ़ गया आप इस चीज को करके बड़ा परिशान है आप चाहते हैं कि आपके व्यापार चल जाए तो एक माह उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं देखिए ये उपाय आपको बुधवार की सुभ़ करना होगा बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों सुभ़ का मतलब पहले आप कभी भी यह उपाय कर लीजिए और किसी भी बुधवार के दिन कर लीजिए एक ही बुधवार का ये उपाय है कुछ चीजें चाहिए होगी लाल कपड़ा चाहिए आपको 11 लौन चाहिए और 5 गोमती चाहिए किसी भी पूजा घर पर यह आसानी से मिल जाता है अ अब आपको ये सारी चीजे लेकर के हनुमान जी के मंदिर जाना है। सबसे पहले हनुमान जी महाराज के सामने आपको एक चमेली के तेल का दीपक जलाना है। लाल कपडे बिछाए उस पर 11 रोग रखे पांच गोमती चक्र रखे इस कपडे की पोटली बना लीजिए इस पोटली हनुमान जी के दाएं चरण से चुआने से पहले वो का एक आठ बार जापकर इस पोटली को हनुमान जी के दाएं चरण चुए और अपने व्यापार स्थ इस पोटली को रख दीजिए आपके व्यापार को जिसकी भी नजर लगी होगी आपके व्यापार पर जो भी दोशी होगा भी दिक्कत होगी वह समाप्त हो जाएगा और आपका व्यापार बहुत तेजी से चल जाएगा और आपके व्यापार दिशाओं से आना शुरू हो दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, जिस व्यक्ति का मंगल ग्रह है, उसके साथ होता है, मान के चलिए, वह गलत निर्नय भी लेगा, कुछ गलत निर्नय से भी उसको फाइदा पहुचेगा, और जिस व्यक्ति का मंगल ग्रह है, उसका साथ नहीं होता है, वो कितनी ही महं कितना ही परिश्रम कर ले, कभी भी उसको काम्याबी नहीं मिल सकती है। मंगल ग्रह उसके साथ होता है, उस व्यक्ति का भाग्य भी उसका देता है। और यदि आप चाहते हैं कि आपका ग्रह आपका साथ दे तीन बुधवार या उपाय कीजिये जो आपको हम आपको बताने जा रहे हैं और आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना चालू कर देगा। 3 बुधवार का मतलब 3 सब्ताह आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं. आपको पहले बुधवार को सूरियास्ट से पहले नहाना है. धोना है लाल कपड़े पहने हैं. आपको हाथ में लॉटा लेना है. लोटा कौन सा तामबे का लोटा होना, उसमें पूरा गंगा जल भर दीजिए आपको दो लॉंग अपने हाथ में लेनी किसी भी घर के पास वाले पीपल के पेड़ के पास चले जाएं पीपल के पेड़ के पास जाने के बाद सबसे पहले एक लोटा जल चढ़ाएं और दो लॉंग को पूर्व दिशा में बढ़ा दीजिए तीन बुधवार या बार कर लीजिए तीन बुधवार के बाद मान के चलिए आपका मंगल ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा